सब्सक्राइब कीजिए वैदिक ज्योतिष चैनल को और साथ ही बेल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय संतोषी माँ। दोस्तों, स्वागत है आपका वैदिक ज्योतिष में। जानते हैं आज क्या कहती है आपकी राशियाँ, कैसा रहेगा आपका दिन। शुरुआत करते हैं आज के सुविचार से। जीवन एक बहुत ही सरल परीक्षा है, लेकिन अधिकतर लोग एक दूसरे की नकल करने के कारण फेल हो जाते हैं, जबकि प्रश्न पत्र सबका अलग अलग होता है। वह व्यक्ति जिसे खुद पर भरोसा होता है वह अंत में दूसरों का भी भरोसा जीतने में कामयाब रहता है। जीवन की गुणवत्ता इस बात पर निर्भर करती है कि दिमाग में किस प्रकार के विचार आते हैं। Aaj Ka Panchang 6 अगस्त 2020, दिन गुरुवार, सावन मास के कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि रात्रि 12:15 तक रहेगी। इसके उपरांत चतुर्थी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। शतभिषा नामक नक्षत्र सुबह 11:18 तक रहेगी। इसके उपरांत पूर्व भाद्रपदा नामक नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगी। आज का राहु काल अर्थात दिन का सबसे अशुभ मुहूर्त दोपहर 2:03 से 3:40 तक रहेगा। आज का अभिजीत मुहूर्त अर्थात दिन का सबसे शुभ मुहूर्त दोपहर 12 बजे से 12:51 तक रहेगा। आज चंद्रमा कुंभ राशि पर संचार करेगी और आज सूर्य कर्क राशि पर रहेंगी। वृषभ राशि 6 अगस्त 2020, दिन गुरुवार। आपके नेतृत्व वाले गुणों को घर और काम में पहचान मिल रही है। कार्यस्थल पर आपको गर्व महसूस होगा और अपने प्रयासों के लिए आपको पुरस्कृत किया जाएगा। आपके बॉस और घर के बुजुर्ग सब आपकी प्रशंसा करेंगे। नए कौशल सीखे जिससे आप बड़ी सफलता के साथ आगे बढ़ सकते हैं। आज आप जोखिम उठा सकते हैं क्योंकि अगले कुछ दिनों तक सफल होने की संभावना अधिक है। आप में से कुछ लोग समाज में एक सम्मानजनक स्थिति प्राप्त करेंगे। जितनी कड़ी मेहनत और प्रयास आप करेंगे उतनी ही जल्दी लक्ष्य प्राप्त करेंगी। कामयाबी हासिल करने के लिए सबसे पहले हमें भरोसा करना चाहिए कि हम यह कर सकते हैं। समाज और रिश्तेदारों में आपकी प्रभावशाली व्यक्तित्व और सरल स्वभाव की वजह से मान प्रतिष्ठा बनी रहेगी। घर कुछ मिला जुला प्रभाव लेकर आ रहा है, परंतु उसे बेहतरीन बनाना आपका काम है। अच्छा, आपकी नेतृत्व क्षमता की सभी तारीफ करेंगे। आपको अपने काम को बेहतर तरीके से अंजाम देने में लोगों की सलाह और सहायता दोनों ही मिलेगी। कुछ लोगों को आपकी बातचीत का तरीका काफ़ी पसंद आएगा। किसी को आपके साथ की आवश्यकता पड़ सकती है। लोगों की मदद के लिए तैयार रहें। खाने पीने की चीज़ों और समय का विशेष ध्यान रखें। यह आपकी सेहत को बहुत प्रभावित कर सकती है। सावधानियाँ। घर के किसी बुजुर्गों के स्वास्थ्य को लेकर चिंता रहेगी। डॉक्टर के पास भी जाना पड़ सकता है। साथ ही किसी अशुभ समाचार के मिलने से मन उदास रहेगा। लव लाइफ की बात करें तो इस समय आप अकेले और तन्हा महसूस कर सकती हैं। ऐसे में सामाजिक सर्कल से कट ऑफ करना समाधान नहीं है, बल्कि कोई क्लब और समूह में हिस्सा लें या अपने भाई बहनों से मिलें। समय कभी एक जैसा नहीं रहता। किसी भी स्थिति में रुकने के बजाय आगे बढ़ते रहें। आपका पूरा ध्यान करियर और काम पर है। आपके लवर के लिए आज आपका ध्यान अपनी ओर करना थोड़ा मुश्किल है। आप साहसिक, दार्शनिक, आशावादी और बहादुर हैं, इसलिए आपके जीवन में अपनी खास जगह बनाने के लिए कई लोग दिलचस्पी रखते हैं। रिश्तों में अगर कोई गलती करता है तो दूसरे को उसे माफ़ करके आगे बढ़ना चाहिए। करियर की बात करें तो आज के दिन सभी ग्रह आपके पक्ष में हैं। वह जल्द ही आपको सरकार और संबंधित एजेंसियों से बेहतरीन प्रस्ताव मिलने वाले हैं। अब आपको आजीविका कमाने के लिए आपको कुछ फायदेमंद योजनाएं बनानी चाहिए। आपके सितारों के अनुसार अभी किसी से भी फालतू के वाद विवाद से बचें। आपके प्रयासों में कोई कमी नहीं है, लेकिन आपके रास्ते में कई बाधाएं आ सकती है। आज समय है आगे कदम बढ़ाने का। अपनी भावनाओं को अब उच्च रखें, क्योंकि इस समय आपको वो मिल सकता है जिसकी इच्छा आपको हमेशा से थी। सेहत की बात करें तो आज आप महसूस करेंगे कि कोई दर्द या जोड़ों के दर्द की परेशानी आज दिन भर बनी रहेगी। आप इस दर्द से दूर रह सकते हैं अगर आप संतुलित और ताज़ा भोजन खाएं और साथ ही व्यायाम भी करें। वैसे आपकी सेहत ठीक रहेगी। सारी परेशानियां जल्द ही खत्म हो जाएगी और जल्द ही आप अच्छे हो जाएंगी। आज का उपाय, आज आप केले के पेड़ के नीचे घी का दीपक जलाएं।
दोस्तों, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। आपका दिन शुभ हो।